नमस्कार दोस्तों, Saini electronic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज अपने पास एक सीलिंग फ़ैन आया हुआ है। दोस्तों, आज हम इसको रिपेयर करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, ये जला हुआ नहीं है और कहीं से शॉर्ट शॉर्ट सर्किट भी नहीं दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है? तो दोस्तों, इसमें ऐसी स्थिति में होता यह है कि इसमें कहीं ना कहीं किसी न किसी कोयल में से एक वायर होता है दोस्तों, वो छूट जाता है या फिर वो जल दोस्तों, जैसे मान लीजिए ये वाली कोयल है और इस वाली कोयल के और इस वाली कोयल के बीच में एक सीरीज़ बना होता है। तो उस सीरीज़ के अंदर जो वायर होता है दोस्तों, वो जल जा, जल जाता है या फिर वो वहाँ से छूट जाता है। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, दोस्तों मैं आज आपको इस वीडियो में सारी जानकारी देने वाला हूँ। प्लीज़ दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहना। देखिए दोस्तों, हर कोयल के अंदर यानी कि हर सीलिंग फ़ैन के अंदर ये ऐसी कोयलें दिखाई देती है दोस्तों। कहीं किसी किसी में बारह होती है और किसी में चौदह होती है और या फिर किसी में सोलह होती है। और दोस्तों एक छोटा फ़ैन होता है उसके अंदर छः छः प्लस छः होती है, यानी कि अंदर भी छः होती है और बाहर भी छः होती है। लेकिन दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये बारह कोयल का सीलिंग फ़ैन है। दोस्तों हम इसको चलाकर देखते हैं सबसे पहले कि अपनी जो अंदर वाली स्टार्टिंग कोयल है उसके अंदर अपना सीरीज सही से काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। अगर दोस्तों ये अपना सीरीज लैंप ग्लो कर जाता है तो अपना अंदर वाला स्टार्टिंग कोयल एकदम ओके है। चलिए दोस्तों अपन सबसे पहले इसकी सीरीज टेस्ट करते हैं अपने स्टार्टिंग कोयल के अंदर। चलिए दोस्तों मैं इसके अंदर वायर कनेक्ट करता हूँ अपना सीरीज का। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने सीरीज का वायर कनेक्ट कर लिया है। देखिए दोस्तों इसमें होता क्या है कि ये जो रेड वाले वायर दिखाई दे रहे हैं ये अपने रनिंग के रनिंग कोयल के हैं और ये जो दिखाई दे रहे हैं ब्लैक वाले ये अपने स्टार्टिंग कोयल के हैं। तो दोस्तों अपन सबसे पहले इसकी जो रनिंग कोयल है दोस्तों उसको तो कर देते हैं साइड के अंदर और जो बची स्टार्टिंग कोयल है दोस्तों अपन इसी में चेक करते हैं कि अपनी स्टार्टिंग कोयल सही है या फिर खराब है। देखिए दोस्तों अपना बल्ब ग्लो कर जाना चाहिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अपना बल्ब तो ग्लो कर रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे इसमें एक चिंगारी सी उठ रही है दोस्तों। कहने का मतलब दोस्तों इसमें से शॉर्ट सर्किट हो रहा है। देखिए दोस्तों देखिए दोस्तों मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ एक बार। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अपना सीरीज लैंप एकदम वर्क कर रहा है, यानी कि अपनी स्टार्टिंग कोयल पूरी तरह से वर्क कर रही है। लेकिन दोस्तों इसमें कहीं ना कहीं शॉर्ट सर्किट हो रहा है। देखिए दोस्तों अपनी इस वाली कोयल के अंदर ब्लैक ब्लैक सा दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों अपनी यहाँ से अपनी एक कोयल जली हुई है। तो दोस्तों अपन इसको आ, काट के शॉर्ट कर देंगे, यानी कि दोस्तों अपनी ये जो कोयल दिखाई दे रही है ये जली थी दोस्तों, तो अपन इस कोयल को छोड़ देंगे, यानी कि जो जली हुई थी इसको छोड़ देंगे और अपन इन दोनों के बीच में एक जंपर बांध देंगे। तो दो, दो, तो दोस्तों इस वाली कोयल का कोई कनेक्शन नहीं रहेगा। चलिए दोस्तों अपना ये तो क्लियर हो गया कि अपनी स्टार्टिंग कोयल एकदम ओके है। तो दोस्तों अब इसको तो कर देते हैं साइड में स्टार्टिंग कोयल को, और अब देखते हैं दोस्तों रनिंग वाली कोयल को। देखो ये अपने रेड वाले वायर हैं दोस्तों, ये रनिंग वाली कोयल के हैं। तो दोस्तों उसी तरह चेक करना है जैसे अपन ने स्टार्टिंग कोयल को किया था। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसके अंदर बल्ब अपना ग्लो नहीं कर रहा है, यानी कि दोस्तों अपनी रनिंग वाली कोयल के अंदर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से दोस्तों अपना सीरीज़ लैंप ग्लो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अपना स्टार्टिंग कोयल का काम पूरा हो गया। अब दोस्तों उसके बाद में देखते हैं अपनी रनिंग वाली कोयल का। देखिए दोस्तों रनिंग वाली कोयल के अंदर भी, भी वैसे ही सीरीज़ बना होता है जैसे अपने स्टार्टिंग कोयल के अंदर चेक किया था। तो अब अपने को करना क्या है कि एक, सबसे पहले एक वायर को चेक करना है। इस वायर इस वाले वायर को छोड़ देते हैं फिलहाल, सबसे पहले एक ही वायर लेते हैं अपन। तो दोस्तों सीरीज़ लैंप से चेक करते हैं अपन, तो अपन एक वायर को अपने इस यहाँ पे चेक लगा देते हैं दोस्तों, यानी कि रनिंग वाले पॉइंट के ऊपर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अपना यहाँ तक सीरीज लैंप ग्लो नहीं कर रहा है, यानी कि यहाँ तक सीरीज नहीं बन पा रही है। अब दोस्तों मैं इसको तीन चार जगह से घिस देता हूँ ताकि अपन वायर टच कर सके। देखिए दोस्तों मैंने घिस दिया है, देखिए एक दो तीन चार। तो दोस्तों मैंने चार जगह पे इसको घिस दिया है अच्छे से, ताकि दोस्तों अपन वायर टच करेंगे तो अपना बल्ब ग्लो कर जाएगा और उससे दोस्तों अपने को ये कंफर्म हो जाएगा कि अपना उससे अपने को ये कंफर्म हो जाएगा कि अपनी रनिंग कोयल के अंदर सीरीज अच्छे से बन पा रही है। देखिए दोस्तों मैंने एक रनिंग वाले कोयल को यहाँ छुपा दिया है। अब दोस्तों इसको टच करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको टच कर दिया है। अब टच करने के बाद में दोस्तों अपन यहाँ पे रनिंग वाली कोयल के अंदर कहीं ना कहीं टच करके देखते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने यहाँ टच किया तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने यहाँ टच किया तो अपना बल्ब ग्लो कर रहा है, यानी कि दोस्तों एक दो तीन, यानी कि दोस्तों ये तीन, तीन कोयलों के अंदर अपनी सीरीज बन रही है। अब दोस्तों उसके बाद में चौथे बार चौथी कोयल पे टच करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे भी अपनी कोयल रन, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे भी अपनी सीरीज बन पा रही है कोयल के अंदर। अब दोस्तों वहाँ चेक करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे भी अपनी सीरीज बन पा रही है अच्छे से। दोस्तों दे, आ, हाँ देखिए दोस्तों मैंने यहाँ टच किया तो अपनी सीरीज नहीं बन पा रही है दोस्तों, यानी कि हुआ कि इस कोयल के और इस कोयल के बीच में त्रुटि हो रही है, यानी कि दोस्तों इन दोनों कोयलों के बीच में अपना वायर छूटा हुआ है। अब दोस्तों इसको रख देते हैं साइड के अंदर। अब दोस्तों अपना दूसरा वायर लेते हैं। दोस्तों अपना यहाँ से लेकर यहाँ तक कंफर्म हो गया कि अपना यहाँ से सीरीज अच्छे से बन पा रहा है। अब दोस्तों इस वायर को छोड़ देते हैं। अब दोस्तों इस वायर को चेक करते हैं। देखिए दोस्तों मैंने तीन चार जगह पे घिसा था, तो दोस्तों जहाँ पे मैंने घिसा था वहाँ पे टच करके देखते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना सीरीज बन पा रहा है। देखिए दोस्तों यहाँ पे भी अपना सीरीज बन पा रहा है, यानी कि दोस्तों यहाँ से त्रुटि हो रही है, यानी कि इस कोयल के और इस कोयल के बीच में ये वाली कोयल अपनी खराब हो रखी है, यानी कि दोस्तों हो सकता है ये जल गई होगी, या फिर इसमें जो वायर है दोस्तों पैंतीस नंबर तार होता है दोस्तों, बहुत भारी तार होता है, अपने बाल के भांति इसमें वायर होता है दोस्तों, तो वो इसमें छूटा हुआ है। अब दोस्तों इसमें करना क्या है कि अपने को देखिए दोस्तों ये ठीक है, एक बार और कंफर्म करते हैं। देखिए दोस्तों ये भी ठीक है और, और दोस्तों ये भी ठीक है। कहने का मतलब दोस्तों सौ परसेंट इसके अंदर इसी कोयल के अंदर प्रॉब्लम है।
देखिए दोस्तों, अपनी इसी कोयल के अंदर प्रॉब्लम है। तो दोस्तों अब अपने को करना क्या है कि दोस्तों इस वाली कोयल के अंदर अपना इसमें से करंट नहीं हो रहा था, तो दोस्तों अपन क्या करेंगे, इस वाली कोयल को छोड़ देंगे। इसमें से प्रॉब्लम है तो अपन एक जंपर यहाँ लगाएंगे और एक यहाँ पे लगाएंगे, तो दोस्तों वापस अपना सीरीज कनेक्ट हो जाएगा। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे और यहाँ पे एक जंपर लगा देता हूँ। कहने का मतलब दोस्तों करना क्या है कि अपना यहाँ से त्रुटि हो रही है, तो दोस्तों अपन करेंगे क्या कि अपना यहाँ से और यहाँ पे, यानी कि यह एक वायर यहाँ लगाएंगे और उस वायर को यहाँ से उठाकर अपन यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। चलिए दोस्तों मैंने इन दो जगह पे ऑलरेडी ही घिसा हुआ है, इस कोयल को छोड़ देंगे दोस्तों क्योंकि ये अपनी कोयल ख़राब हो चुकी है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे पेस्ट लगा देता हूँ और पेस्ट लगाने के बाद में दोस्तों इस पर एक वायर कनेक्ट करेंगे दोस्तों, उससे अपना सीरीज वापस कनेक्ट हो जाएगा।
शाम शाम का बताऊँ यार।
देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे घिस दिया है। अब दोस्तों अपन एक वायर यहाँ लगाएंगे और दूसरा वायर यहाँ पे लगाएंगे। दोस्तों इस वाली कोयल को छोड़ देंगे बीच में, क्योंकि दोस्तों ये खराब है ना, इसकी वजह से इसको छोड़ देंगे। चलिए दोस्तों मैं इस पर रांगा लगा दिया हूँ और अब दोस्तों एक वायर का टुकड़ा लेना है अपना, अपने को छोटा सा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने एक वायर का टुकड़ा लिया है छोटा सा। दोस्तों ये भी एक पैंतीस नंबर का ही वायर है। अब दोस्तों इसको अपन कनेक्ट कर दे हैं। तो दोस्तों एक वायर अपन यहाँ पे लगा दिया है और दोस्त, दोस्तों दूसरा वायर अपने को यहाँ पे लगाना है। तो दोस्तों इसमें होगा क्या कि इसमें जो सीरीज अपनी टूटी हुई थी दोस्तों, ये सीरीज वापस इसमें से बन, बन जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको आपस में कनेक्ट कर लिया है। अब दोस्तों इसको वापस अपन सीरीज के अंदर चलाकर देखते हैं। देखिए दोस्तों अब इसको वापस चेक करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अपना इसमें से सीरीज वापस बन गया है, यानी कि तरह से आप भी अपने फ़ैन को चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और अपने दोस्तों तक शेयर कर देना। धन्यवाद।